एक व्यक्ति हुए शीलदा, उनको एक दुख था कि उनके पास संतान नहीं थी। उनकी बहुत इच्छा थी कि उनकी एक संतान हो जाए। और उनके जितने भी शुभ चिंतक थे उन्होंने उनसे बोला कि जिस प्रकार की संतान आपको चाहिए और जैसा आपका परिस्थिति है, आपको अगर संतान चाहिए तो विशेष रूप से इंद्र की पूजा करनी पड़ेगी, और अगर इंद्र प्रसन्न हो गए तो वो आपकी इच्छा जरूर पूरी करेंगे। तो शी- शीलदा को ये बड़ा अच्छा आइडिया लगा। उन्होंने सोचा चलो इंद्र की पूजा करते हैं। वो पर्वतों में चले गए और कुछ वर्षों तक इंद्र की पूजा किए, ये सोच के कि बस जाऊँगा संतान मिल जाएगी और बस मेरी सारी इच्छा पूरी हो जाएगी, मैं बहुत ही प्रसन्न व्यक्ति हो जाऊँगा, क्योंकि बस एक संतान चाहिए। और इंद्र प्रकट हो भी गए उनके सामने। कुछ वर्षों के बाद इंद्र सामने प्रकट हो गए, तेजस्वी, खूब शक्तिशाली, देवताओं के राजा। इंद्र ने पूछा क्या चाहिए आपको? शीलदा ने अपनी हृदय की इच्छा बताई। अभी इंद्र जब प्रकट हुए थे तो बोले थे मैं आपकी हृदय की जो इच्छा है पूरी करूँगा, बड़े मुस्कुरा रहे थे। लेकिन जब उन्होंने अपनी इच्छा बोली, उन्होंने बोला मुझे अपना एक पुत्र चाहिए जो एक मां के द्वारा उत्पन्न ना हो, एक अलग दिव्य प्रकार का पुत्र चाहिए और वो अनंत काल तक जीवित रहे, कभी मृत्यु ना हो उसकी, ऐसा पुत्र चाहिए। ये इच्छा उन्होंने रखी इंद्र के सामने। तो इंद्र जो अभी तक मुस्कुरा रहे थे और सोच रहे थे हम इसकी इच्छा पूरा करेंगे, तभी इंद्र थोड़ा गंभीर से हो गए और बोले आपकी जो इच्छा है उसका तो पूरा करने का मेरे पास तो कोई अधिकार ही नहीं है, मेरे पास क्षमता नहीं है, केवल भगवान शिव आपकी सहायता कर सकते हैं। तो शीलदा ने को बोला गया कि आप भगवान शिव के पास जाइए। और ये कह के इंद्र वहाँ से चले गए अपने स्थान पे। और थोड़ा सा उनको हताश तो हुए कि मेरे को पुत्र चाहिए था, इंद्र की उपासना इतने साल बीत गए फिर भी मेरी इच्छा पूरी नहीं हुई, चलो शिव जी की पूजा करते हैं। बोलते हैं ना, आशा लगाए रखना, कभी आशा निराश नहीं होना। बोला शिव जी की करो तो शिव जी की करेंगे। और बोले तब तक रुकूँगा नहीं जब तक शिव जी की पूजा पूरी ना हो जाए। कहीं कहीं सैकड़ों वर्ष बीत गए, हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स, शिव जी नहीं आए। अभी शिव जी को आशुतोष बोला गया है, जो जल्दी से प्रसन्न हो सक हो गए, लेकिन इस केस में समय लगा। तो कोई अगर पूछे कि हम भगवान की उपासना करें और हर केस भगवान एक ही तरीके से हैंडल करने चाहिए, अगर एक केस में बहुत जल्दी प्रकट हो गए, जल्दी से कृपा मिल गई, तो हमेशा होना चाहिए, नहीं ऐसा नहीं होता है। भगवान का भी अपना प्लान, अपनी योजना, अपना समय होता है। तो ये व्यक्ति ने तो खाना पीना सब छोड़ दिया था और शरीर पूरा कमजोर सूख गया था, यहाँ तक कि पूरा हड्डियों का ढांचा बन गया था। और कई प्रकार के चींटी मकोड़े इत्यादि ने उनके ऊपर एक मिट्टी का पूरा ढेर घर सा बना लिया उनके शरीर के ऊपर।
और अ, अनेक प्रकार के कीड़े मकोड़े उनके हड्डियों को भी खा रहे थे, लेकिन उनका मन, उनकी आत्मा पूर्ण रूप से भक्ति में लगी थी और शिवजी में ही पूरा तल्लीन एब्जॉर्ब हो गए थे। और शिवजी काफी समय बाद प्रकट हुए। एक समय कैलाश पर्वत में भगवान शिव ने शिलदा के मन की बात सुन ली, शिवजी प्रकट हुए। उन्होंने आके, समय बहुत लगा, इसलिए बोलते हैं धैर्य रखना चाहिए, उत्साह निश्चय धैर्य उत्साह। देखिए जब उनको बोला इंद्र से शिवजी पे ट्रांसफर हो जाओ, शिवजी के पास जाओ, तो उनके अंदर उत्साह था। थोड़े समय हताश हो गए, लेकिन फिर उत्साह करेंगे, कितना लंबा समय लगे करेंगे। निश्चय था कि हम होंगे कामयाब। और धैर्य था, धीरज था। धीरज क्या था कि ठीक है जितना लंबे समय लगेगा हम उत्साह अंतिम समय तक बनाए रखेंगे। इतना उत्साह था कि हड्डियों का ढांचा रह गया, वो भी पूरा कीड़े खा रहे थे, लेकिन फिर भी वो रुके नहीं। ही केप्ट ऑन डूइंग। और ऐसा एब्जॉर्प्शन था। इसलिए बोलते हैं तपस्या करने की शक्ति कहाँ से आती है? एब्जॉर्प्शन से, तल्लीनता से। और ये फिर उसके बाद उन्होंने जैसे शिव जी आए और प्र-, खड़े हो गए और उन्होंने प्रणाम किया शिव जी को, खूब दंडवत प्रणाम किया। शिव जी तो सब जानते हैं, इच्छाएं तो जानते ही हैं, वो हृदय की इच्छा पहले से जानते थे, लेकिन फिर भी पूछे कि आप बताइए क्या चाहिए आपको, आप हृदय से बोलिए फिर हम बताएंगे हम पूरा करेंगे कि नहीं, क्या होगा उसका। तो उन्होंने बोला कि मुझे एक पुत्र चाहिए जिसका जन्म किसी मां से ना हुआ और जो शाश्वत काल तक जन्मे, ऐसा कोई दिव्य पुत्र चाहिए। शिव जी ने बोला जैसी आपकी इच्छा, आप घर जाइए और घर पे जाके इस प्रकार से एक यज्ञ करिए, उस यज्ञ के माध्यम से आपको एक संतान मिलेगी। उनको एक यज्ञ करने को बोला। और इससे पहले वो कुछ बोल पाए thanks इत्यादि धन्यवाद क्या ये कुछ प्लान फलाना प्लान, शिव जी वहां से अदृश्य हो गए। और पीछे शिलदा बिल्कुल हक्के बक्के, शिव जी के दर्शन हुए हैं, शिव जी का स्पर्श हुआ है, कुछ क्षण के लिए हुआ है। Great souls come in our life for a short time only, कुछ समय के लिए आते हैं, उसमें जितना लाभ लेना है ले लो उनके संगति का। और जब शिलदा पूरे हक्के बक्के स्तब्ध हो गए थे, जब उनको फाइनली होश आया, जल्दी से घर पे गए, यज्ञ किया और यज्ञ की अग्नि में से एक बहुत ही युवा, स्ट्रांग, बहुत ही शक्तिशाली, हाँ, व्यक्ति बाहर आया, पूरा हीरो से सुसज्जित था। और शिलदा इतने खुश थे, फाइनली मेरा सपना पूरा हो रहा है। और वो जो पुत्र बाहर आया, उस पुत्र का नाम रखा नंदी। नंदी का मतलब है जो आनंद में है, Nandi the one who is happy, जो आनंद में है उनका नाम नंदी। और जैसे ही नंदी अग्नि से बाहर आए, जल्द ही वो एक, अ, अ, अच्छे नॉर्मल बालक में, देखिए यज्ञ में से आए थे, बहुत दिव्य थे, फिर उन्होंने नॉर्मल बालक का रूप ले लिया। और जो तेज था वो उनके आसपास जो ऑरा था, चमक थी, वो चली गई, बिल्कुल शांत एक नॉर्मल इंसान लगने लगे, तो ताकि कोई समझ ही ना पाए कि इनका जन्म कितना शक्तिशाली है, कितना दिव्य है।
और जैसे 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 ये बच्चा बड़ा हो गया, बोले ये बच्चा बहुत ही ब्रिलियंट और टैलेंटेड, बहुत ही बुद्धिमान, बहुत ही सक्षम, कौशल से परिपूर्ण। और जैसे ये बड़ा हो रहा था, शीलदा ने उनको पढ़ाना शुरू किया पर्सनली। उन्होंने नंदी को सारे वेद पढ़ाए, सारे के सारे शास्त्रों का ज्ञान दिया और हर प्रकार का ज्ञान दिया। उसमें औषधियों का ज्ञान, मेडिसिन, नृत्य का ज्ञान, गाना, सिंगिंग का ज्ञान। तो सिंगिंग था, नृत्य था, औषधि थी, अनेक प्रकार की कलाएं थी, और यहाँ तक कि क्षत्रिय युद्ध का भी ज्ञान दिया और अनेक शास्त्रों का उनको ज्ञान विज्ञान सौंप दिया। तो नंदी थे बहुत ही बुद्धिमान और हो गए, जल्दी से सारा ज्ञान पकड़ लिया। बोले ये सब पंद्रह दिन में सब सीख गए, पंद्रह दिन से भी कम लगा, बहुत जल्दी सीख गए। फिर एक दिन दो ऋषि वरुण और मित्र वो आए नंदी के पिता से मिलने, और इस समय नंदी सात साल के थे। शीलदा ने बड़े सम्मान से सेवा किया उनका और उनका देखभाल किया और बिल्कुल सही समय पे उनको नंदी से भी मिलवाया। जब नंदी आए तो बोले ये मेरे पुत्र हैं। नंदी ने उन मित्र और वरुण के चरण स्पर्श किए उनके आशीर्वाद की इच्छा रखते हुए। अभी नंदी मित्र और वरुण जो देखा उन्होंने नंदी को, तो वो ईमानदारी से जो उनको समझा वो बोले उनके पिताजी को, और वो बोले कि नंदी तो एक साल से ऊपर की नहीं जिएगा, जल्द ही उसका जीवन अंत होने वाला। शीलदा का हृदय टूट गया, बोले ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो बड़े दुखी हो गए, क्योंकि उन्होंने तो शिव जी से मांगा था शाश्वत काल तक जो पुत्र जीवित रहेगा, और ये बोले एक साल से ज्यादा नहीं जिएगा। लेकिन नंदी को थोड़ा सा भी दुख नहीं हुआ। और उसी समय जब उन्होंने सुना कि पिता को इतना दुख हो रहा है और ऐसी भविष्यवाणी हुई है, वो अपने पिता के दुख को सहन नहीं कर पाए और नंदी उस समय हिमालय पर्वत पे चले गए स्वयं शिव जी की पूजा करने के लिए, क्योंकि पिता ने तो बहुत शिव जी की पूजा करी थी। अब वो नंदी ने सोचा ये जिम्मेदारी मैं अपने सर पे लेता हूं। और नंदी को भगवान शिव की शक्तियों पे पूर्ण श्रद्धा थी। उनको मालूम था कि मैं इस पूरी जो ये काल का प्रभाव है इसे विपरीत करूंगा, इसे ठीक करूंगा। ये बोल रहे हैं एक साल में मृत्यु हो जाएगी, देखते हैं शिव जी से क्या मिलता है। शिव जी प्रकट हुए, उन्होंने बड़े प्रेम से नंदी को बताया, बोले आप एक्चुअली कैलाश में रहने वाले हैं, कैलाश के हैं, कैलाश पर्वत के, लेकिन आपको एक मुनि ने श्राप दिया था कि आप मनुष्य के रूप में जन्म लेंगे, और अब आपको ये मनुष्य रूप त्याग के अपने शाश्वत दिव्य स्वरूप में आना है। आप नंदी रूप में कैलाश में आके मेरी सेवा कीजिए, और जब आप हमेशा मेरी सेवा में तत्पर रहेंगे तो पूरी दुनिया जब भी मेरे दर्शन को आएंगी, मेरी सेवा करेंगी, उससे पहले वो सब आपको, नंदी को प्रणाम करेंगे, ये मेरा आशीर्वाद है। तो तब नंदी ने अपना मनुष्य रूप त्याग के उन्होंने कैसा रूप ले लिया? आधा मनुष्य का Half human half bull, half human half bull रूप, तो और उससे ताकि भगवान शिव की सेवा करेंगे। एक बैल का रूप ले लिया। और वो जो है शिव जी के वाहन हैं, शिव जी के मानो सेवक हैं, उनके द्वारपाल हैं। और भक्त लोग हमेशा उनकी परमिशन लेते हैं शिव जी से मिलने से पहले। और भगवान शिव के जितने गण हैं, शिव गण, उनके प्रमुख हैं। और शिव के शाश्वत संगीगण है, एटर्नल कंपेनियन है नंदी महाराज।